बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं बनाने जा रही हूँ Beef In Oyster Sauce। इसको हम फ्राइड राइस के साथ भी सर्व कर सकते हैं। फ्राइड राइस की recipe मैं आपको अपकमिंग वीडियो में ज़रूर बताऊंगी। अभी Ingredient नोट करें। Beef स्लाइसेस हाफ़ के जी, अदरक, लहसुन और साबुत हरी मिर्चें, नमक और cornflour two tablespoon, soya sauce two tablespoon, oyster sauce two tablespoon, hot sauce one tablespoon, sugar half tablespoon, काली मिर्च वन टीस्पून, सॉल्ट टू टेस्ट। अब पैन में पानी डालें, इसमें आप Beef ऐड कर दें। मुझको अंडरकट का Beef नहीं मिल सका था, इस वजह से मैंने ये थाई का Beef लिया है, तो ये गलने में थोड़ा टाइम लगाता है। अगर आपको अंडरकट का Beef मिल जाता है तो आप ये स्टेप को स्किप कर सकते हैं। अब हम इसको एक ग्लास पानी के साथ हाफ़ एन आवर पकाएंगे। ये हाफ़ एन आवर में गल जाएगा क्योंकि इसके पार्चे बने हुए हैं, इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा गलने में। ये हाफ़ आवर में गल जाएगा। अब हम इसमें हाफ़ टी स्पून नमक डालेंगे और कटा हुआ लहसुन, अदरक और हरी मिर्चें ये साबुत डाल देंगे ताकि इसकी यखनी में भी फ्लेवर आ जाए, क्योंकि हमें इसकी यखनी भी आगे चल के यूज़ करनी है इसके सॉस बनाने के लिए। अब हम इसको पकने के लिए रख देंगे, इस पे हम लिड लगा देंगे और इसको आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे पकने के लिए। आधे घंटे बाद हम Beef और यखनी को अलग निकाल लेंगे। फिर पैन में हम three to four tablespoon oil डालेंगे। अब पैन में हम two to three tablespoon oil डालेंगे और इसमें वेजिटेबल्स डालेंगे, जिसमें मैंने शिमला मिर्च और प्याज ली है। ये ऑप्शनल है, अगर आपको वेजिटेबल्स चाहिए हो तो आप लें, नहीं चाहिए हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। और अगर ज़्यादा वेजिटेबल्स चाहिए हो तो आप इसमें मशरूम्स भी ऐड कर सकते हैं और आपको जो आपका पसंदीदा वेजिटेबल है आप ऐड कर सकते हैं।
इसको बस थर्टी सेकेंड्स तक फ्राई करना है, इसको ज़्यादा फ्राई नहीं करना है क्योंकि इसकी क्रिस्पीनेस ख़त्म नहीं होनी चाहिए।
वेजिटेबल्स डालेंगे जो हमने पहले से फ्राई करके रखे थे। मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं।